उत्तर प्रदेश के इन ग्राम पंचायतों में उद्योग लगाने के लिए, कंपनी लगाने के लिए cmyogi की बड़ी तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं, जिसमें ग्रामीण इलाके के लोगों को बेहतरीन रोजगार के अवसर प्रदान होंगे। आज के इस वीडियो में बहुत ही बड़ी अपडेट बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो पूरा देखें। चैनल पर आए हैं आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक और शेयर करना ना भूलें। जो बेरोजगार है उनके लिए सबसे ज़्यादा अच्छी खबर है।
गांव में factory लगाने की तैयारी में है cmyogi, योगी सरकार। इन गांव की जमीनों के बढ़ सकते हैं दाम। आज के इस वीडियो में बहुत ही खास बताएंगे। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार सृजन की नई संभावनाओं को खोलते हुए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। कृषि भूमि के उपयोग में लचीलापन लाने के उद्देश्य से सरकार ने कृषि भूमि को गैर कृषि भूमि में परिवर्तित करने से संबंधित पुराने कानून को खत्म कर दिया। इस नीतिगत परिवर्तन के फलस्वरूप उत्तर प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्र में आर्थिक गतिविधियों को नई गति मिलेगी। यह पहल न केवल उद्योग के विकास को प्रोत्साहन प्रोत्साहित करेगी, बल्कि रोजगार सृजन में भी महत्वपूर्ण योगदान देगी। इसके लिए इससे राज्य में आर्थिक प्रगति के नए आयाम स्थापित होंगे। इस कानूनी सुधार के जरिए अब ग्रामीण क्षेत्र में युवा उद्यमी बिना किसी बाधा के अपने व्यापारिक उद्यम स्थापित कर सकेंगे। इसके लिए न केवल ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बल मिलेगा, बल्कि स्थानीय स्तर पर रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता के सेक्शन अस्सी के सब सेक्शन में उल्लिखित चार दीवारी की अनिवार्यता को समाप्त किया है। इसके पहले बारह दशमलव पाँच एकड़ से अधिक कृषि भूमि पर उद्योग स्थापित करने से पहले चार दीवारी बनाना अनिवार्य था, जिसे अब हटा दिया गया है। ग्रामीण उद्योग के लिए नई सुविधाएं। इस कानून परिवर्तन के बाद ग्रामीण क्षेत्र में factory और अन्य व्यावसायिक इकाइयों की स्थापना में आसानी होगी। यह परिवर्तन न केवल उद्योगों के लिए बल्कि उन्हें स्थापित करने वाले उद्यमियों के लिए भी सुविधाजनक होगा। इस कदम से उत्तर प्रदेश में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मानदंडों में सुधार होने की उम्मीद है। उद्योगों की स्थापना में आसानी होने से न केवल राज्य में निवेश बढ़ेगा, बल्कि ग्रामीण आबादी के लिए रोजगार के अवसर।
तो विभिन्न आबादी वाली जगहों पर विभिन्न ग्राम पंचायतों में कुछ इस तरीके से सरकार कंपनियां लगाएगी और जहां पर आबादी की ज़मीनें होंगी और जहां पर भी सरकार तय करेगी वहां पर उद्योग लगेंगे और नई नई कंपनियां खुलेंगी, फैक्ट्रियां खुलेंगी, जिसमें लोगों को रोज़गार मिलेगा। महिला हो, पुरुष हो, युवा हो, सभी को बेरोज़गारों को इसमें रोज़गार के अवसर प्रदान होंगे। मेन चीज़ यहाँ पर ये फ़ायदा होगा ग्रामीणों को कि उन्हें मतलब कि दूसरे शहरों में, विदेशों में कहीं पर भी प्लान करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उन्हें अपने ही ग्राम पंचायत के आसपास रोज़गार मिल सकेगा। ये मुख्यमंत्री का, ये cmyogi आदित्यनाथ का बहुत ही अच्छा फैसला लगा हमें तो, और आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा।
जो भी नई अपडेट आती रहेगी इस तरीके की हम आपको ज़रूर बताते रहेंगे ताकि और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। Thank you.